आज के इस वीडियो में बात करेंगे हिमाचल में आने वाली सरकारी नौकरियों के बारे में। आज माननीय उप मुख्यमंत्री श्री मुकेश अग्निहोत्री जी ने एक स्टेटमेंट दी है और उस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग जल शक्ति विभाग में दस हज़ार पैरा वर्कर्स के पद भरे जाने वाले हैं और ये सारे के सारे पद जुलाई महीने में भरे जाने वाले हैं। इसके अलावा उन्होंने कहा है कि हिमाचल प्रदेश पथ परिवहन निगम में भी 350 पद भरे जाने वाले हैं। आप ये न्यूज़ चेक कर सकते हैं दिव्य हिमाचल में 3 मई 2024 के एडिशन में। आगे बात करेंगे कौन कौन से पद रहेंगे, लेकिन उससे पहले
आप अगर हिमाचल में HP state cooperative bank clerk या आप तैयारी कर रहे हैं जेओ अकाउंट्स, ऑडिटर, पंचायत सचिव, पटवारी या आप हिमाचल में किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको हमारा एंड्रॉयड ऐप इंस्टॉल करना है GovtJobs4you, और उस ऐप में आज आपके लिए ऑफर चल रहा है। जी हाँ, आपको प्रोमो कोड यूज करना है G O V T two double zero. इस प्रोमो कोड का यूज करने के बाद आपको Himachal Pradesh state cooperative bank clerk, JO accounts, auditor, panchayat सचिव, पटवारी, पुलिस कांस्टेबल सभी कोर्सेज में आपको दो सौ रुपए का एडिशनल डिस्काउंट मिल जाएगा। पाँच सौ निन्यानवे का कोर्स आपको मिल रहा है तीन सौ निन्यानवे रुपए में। बस आपको इस प्रोमो कोड का यूज करना है। इसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है और हमारी ऐप को इंस्टॉल करना है। ऐप को इंस्टॉल करने के बाद आपने अपना रजिस्ट्रेशन करना है और फिर आप अपने किसी भी कोर्स को बाय कर सकते हैं।
तो बात करते हैं फिर से आज की इस न्यूज़ अपडेट की। माननीय उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री जी ने कहा कि हिमाचल के जल शक्ति विभाग में पैरा वर्कर्स के दस हज़ार पद भरे जाने वाले हैं और जुलाई महीने में सारी की सारी औपचारिकताएं पूरी कर ली जाएगी। हिमाचल प्रदेश के युवाओं को अब भरोसा बिल्कुल भी नहीं रहा है, जैसे पंद्रह महीने में सरकार ने किया है। आगे भी मुझे लगता है कि उम्मीद बहुत कम है, लेकिन फिर भी डिस्कशन यहाँ पर कर लेते हैं कि क्या ये पद भरे जा सकते हैं या नहीं। दस हज़ार पद रहेंगे पैरा वर्कर्स के। इन दस हज़ार में से कुछ पद रहने वाले हैं पैरा फीडर्स के, कुछ पद रहेंगे पैरा पंप ऑपरेटर के, कुछ पद रहेंगे कुक और कुछ पद रहने वाले हैं मल्टी टास्क वर्कर्स के या मल्टीपर्पज़ वर्कर्स। जल शक्ति विभाग में बड़े पैमाने पर रोजगार समूचे हिमाचल प्रदेश में दिया जाएगा, ये माननीय उप मुख्यमंत्री जी ने कहा है। उन्होंने कहा है कि कैबिनेट द्वारा ये नियुक्तियां स्वीकृत की गई है, इसकी प्रक्रिया भी जारी है। सिर्फ चुनाव आचार संहिता के कारण यह भर्ती रुकी हुई है। पंद्रह महीने में क्या प्रक्रिया शुरू नहीं हुई थी? हाँ, अप्रॉक्सीमेट तीन से चार हज़ार पदों के लिए प्रक्रिया उस समय चल रही थी और उसके रिजल्ट अभी जारी नहीं हुए हैं और ये एडिशनल दस हज़ार पद यहाँ पर और है।
यहाँ पर कहा गया है कि चुनाव के बाद प्राथमिकता के आधार पर इस प्रक्रिया को पूरा कर लिया जाएगा। इसके अलावा माननीय उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री जी ने कहा है कि परिवहन विभाग में 350 चालकों के पद स्वीकृत किए गए हैं, उन्हें भी चुनाव समाप्त होने के बाद प्राथमिकता के आधार पर भरा जाने वाला है। मुकेश अग्निहोत्री जी ने कहा कि अन्य विभागों में कहां-कहां रोजगार दिया जा सकता है, कैसे रोजगार दिया जा सकता है, इन सब पर हम काम करने वाले हैं। देखते हैं कि सरकार अपनी कथनी को करनी में कन्वर्ट करती है या नहीं, क्योंकि जो स्टार्टिंग के डेढ़ साल थे उसमें सरकार ने रोजगार के ऊपर कोई भी ध्यान नहीं दिया है। सरकार के जो मंत्री है, विधायक है, हर जगह बोल तो रहे हैं कि हमने बाईस हज़ार रोजगार दिए हैं, लेकिन ज़मीन पर ऐसा कुछ भी नहीं है। चलिए अच्छा सोचते हैं, क्या पता फ्यूचर में कुछ अच्छा हो जाए हिमाचल में। तो आज के हमारे इस वीडियो में सिर्फ इतना ही।